नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel octapad guru में। दोस्तों आज जो है SPD 20 के बारे में मैं बताने वाला हूँ और कुछ चीज़ें समझाने वाला हूँ। बहुत सारे लोगों को हो सकता है कुछ फंक्शन क्लियर ना हो, और देखिए फंक्शन तो ऐसे हैं कि अगर आप करते जाएंगे तो खुद ब खुद समझ में आते जाएंगे, लेकिन हाँ अगर थोड़ा सा जल्दी करना है तो ये वीडियो देख के आप कुछ चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। तो मैं जो है आज डिटेल में आपको फंक्शन समझाने वाला हूँ। ये वीडियो हो सकता है थोड़ा सा बड़ा हो जाए, लेकिन आप चिंता मत करिए, इसमें एक एक चीज़ें जो है बहुत अच्छे से क्लियर होंगी तो आपको बहुत मज़ा आएगा। तो चलते हैं octapad SPD 20 की तरफ। ये आपको दिख ही रहा होगा 20 यहाँ पर, और यहाँ पर किट लगी हुई है 200 पर, और एक टेस्ट किट नाम लिखा हुआ है इसमें। अब हम पूरे फंक्शन को समझने वाले हैं, क्या इफ़ेक्ट हैं, कैसे इंस्ट्रूमेंट सेट करते हैं, किस तरह से हम जो है पैचेस लोड करते हैं और किस तरह से हम पैचेस सेव करते हैं, ये सब चीज़ें हम जो है समझने वाले हैं। तो आप ध्यान से देखिए एक एक चीज़ को। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कोई किट बनाने की, है ना। एक किट है, ये वॉल्यूम की प्लस माइनस से जो है किट आगे पीछे होती है, ये पता ही होगा आपको। तो अभी हम एक किट बनाने की बात करते हैं कि हम जो है आठों पैड में जो है किट कैसे बना सकते हैं। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल आपको इंस्ट्रूमेंट पे क्लिक करना है। तो आप इंस्ट्रूमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपके जो है इंस्ट्रूमेंट चेंज होंगे, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट चेंज होंगे। अब इंस्ट्रूमेंट के बारे में बता दूं, आप यहाँ पे दो की यहाँ पर भी दिख रही हैं आपको, ये प्लस माइनस के दिख रही हैं, यहाँ पर ये दो की हैं, एरो बना हुआ एक इस तरफ एक इस तरफ। ये जो है इसमें जो ये दिख रहा है आपको BD लिखा हुआ है, BD के 0 1 है ना, तो ये BD एक पूरा सेक्शन है। जैसे मान के चलो BD से मतलब है बे, बेस, ठीक है, बेस ड्रम। तो ये एक बेस ड्रम का पूरा सेक्शन है, और अगर इसको हम इधर से चेंज करते हैं तो ये सेक्शन पूरा चेंज हो जाएगा, ठीक है। मतलब यहाँ से हम इसको प्लस करेंगे तो ये सेक्शन चेंज हो गया। तो जब हमें सेक्शन चेंज करना है तो हमको ये BD पर ये कर्सर जो ब्लिंक कर रहा है ना उसको लाना पड़ेगा। अगर हमको उस सेक्शन के इंस्ट्रूमेंट चेंज करना है तो हमको कर्सर ये नंबर पे लाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये नंबर से क्या है, एक एक इंस्ट्रूमेंट चेंज होगा, और अगर ये कर्सर अगर इस पर रहेगा तो पूरा सेक्शन चेंज हो जाएगा। बेस पर आ जाएंगे, डायरेक्ट डायरेक्ट स्नेयर पे आ जाएंगे, स्नेयर से लैटिन इंस्ट्रूमेंट पे आ जाएंगे, टॉम्स पे आ जाएंगे, डायरेक्ट हाई हेट पे आ जाएंगे। तो ये इससे ये फ़ायदा है कि हम पूरे एकदम डायरेक्ट एक सेक्शन को चेंज कर सकते हैं। अब बात करते हैं थोड़ा सा और इसको अगर हम आगे ले जाते हैं तो अब ये देख रहे हैं आप यहाँ पे जो है बी लिखा हुआ है, ये उन लोगों के लिए है ख़ास तौर से जो SPD 20 बजाते थे पहले तक और SPD 20 के ही इंस्ट्रूमेंट उनको अच्छे लगते हैं, अच्छे लगते हैं इन द सेंस वो चाहते हैं कि SPD 20 के ही इंस्ट्रूमेंट जो है हमको मिलें। तो उनको क्या करना है, उनको यहाँ पर लेके आना है, ये जो कोष्टक बना हुआ है, है ना, इसमें लाना है और इधर से चेंजेस करना है। तो अब क्या होगा कि जब भी आप इस पे जो ये ब्लिंक कर रहा है यहाँ पे चेंज करेंगे तो डायरेक्ट वही इंस्ट्रूमेंट आएंगे जो आपके SPD 20X में या 20 अपना जो पुराना वाला आता था उसमें जो है चेंज होते थे, वैसे इंस्ट्रूमेंट इसमें चेंज होंगे। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको जो है अगर सेक्शन चेंज करना है तो यहाँ कोने में ब्लिंक करने वाली लाइट यहाँ पर जाना पड़ेगा, कोने पे पूरा सेक्शन चेंज करना पड़ेगा। उस सेक्शन का सेक्शन का इंस्ट्रूमेंट चेंज करना है तो ये करना पड़ेगा आपको। और उस जो पुराने वाले 20 पैड के अगर इंस्ट्रूमेंट चाहिए, केवल उसी के इंस्ट्रूमेंट आपको मिलें तो आपको ये सेक्शन पे जाना पड़ेगा। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। चलिए, तो ये तो हो गया कि मान के चलिए यहाँ मेरे को एक किक लगानी है और मेरे को ये किक लगानी कौन सी, B47 जो, तो ये डायरेक्ट मैंने यहाँ पर B47 kick लगा दी है। अब इसके पैरामीटर कैसे सेट करते हैं, देखिए मैं एक ही पैच पे बताऊंगा आपको सब चीज़ें, एक ही पैड पे, पैच तो ठीक है, पैड भी एक ही रहेगा, उस पर पैरामीटर्स भी बताऊंगा कैसे सेट करना है। तो ये तो हो गया एक एक लेयर हो गई ये वाली, ठीक है, फर्स्ट लेयर, इसको ए मान लो आप, लेयर ए, और जब आप मेन और सब को क्लिक करते हैं तो ये लेयर चेंज हो जाएगी। तो अभी यहाँ पर कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं लगाया, हम चाहें तो इंस्ट्रूमेंट लगा सकते हैं, है ना। तो अभी ऑफ करके चलते हैं, अभी केवल हम लेयर की बात कर रहे हैं, वो भी पहली वाली लेयर की, ठीक है, ए लेयर की। तो मेन और ये सब, मेन सब से जो है मेन लेयर आ गई और सब लेयर आ गई। अब मेन को आप नाम दीजिए ए और सबको दे दीजिए बी, या आप मेन लेयर और सब लेयर से भी आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम मेन लेयर पे काम कर रहे हैं और हमने B47 kick लगा ली है यहाँ पे। अब हमको वॉल्यूम बढ़ाना है, तो वॉल्यूम वॉल्यूम बढ़ाने के साथ साथ और क्या क्या चीज़ें उस वॉल्यूम वाले जो बटन है, जो वॉल्यूम वाला सेक्शन है उसमें दी हुई हैं, वो चीज़ें पहले सबसे मैं क्लियर, सबसे पहले वो क्लियर करूँगा मैं। तो बात करते हैं लेवल। जब वॉल्यूम की बात आती है तो हम लेवल की बात करेंगे, लेवल कितना रखना है, ठीक है। अब आपको ध्यान देना है कि जितने भी ये पैरामीटर्स दिख रहे हैं ये तो वर्क करते ही हैं, इसके साथ में जो है एक पैरामीटर से एक पैरामीटर के अंदर ही अगर हमको दूसरी जगहों पे जाना है, मान के चलो लेवल के अंदर ही हमको दूसरी जगह पे जाना है तो हमको ये क्लिक करने पड़ेंगे, ठीक है। ये।
ये एरो के निशान से हम जो लेवल के अंदर जो जो चीज़ें हैं उसमें हम जा सकते हैं, और उन चीज़ों के जो रेशो को कम ज़्यादा करना है तो वो प्लस माइनस के बटन से होगा। जैसे मान के लो वॉल्यूम कम करना है तो ये माइनस का बटन दबाया, आप इसको दबा के रखेंगे तो बहुत फास्ट प्रोग्रेस करेगा ये, मतलब फास्ट भागेगा। देखिए मैंने सिंपल दबाया तो ये एक एक ऐसा चेंज हो रहा है, अब ये दबा दिया तो फास्ट चेंज हो रहा है। तो खैर ये एक अलग चीज़ है, ये सभी को मालूम होगी। तो वॉल्यूम हो गया, लेवल के अंदर वॉल्यूम आया, और लेवल के अंदर जो है कर्व सेटिंग भी आ गई। अब कर्व सेटिंग वही सेटिंग है जिसमें जो है पैड के स्ट्रोक को हम सोचते हैं कि हम धीरे बजाएं तो धीरे आवाज़ आए, तेज़ बजाएं तो तेज़ आवाज़ आए, या एकदम बिल्कुल सेंस ख़त्म हो जाए, एकदम दम से धीरे बजाएं तब भी बहुत तेज़ आवाज़ आए, तो ये कर्व डिसाइड करेगा। ये भी आपको मालूम है क्योंकि आप SPD 20 यूज़ कर चुके हैं, ठीक है। तो मैं ये फंक्शन बता रहा हूँ आपको, और मैंने आपको डिटेल में भी समझा दिया कि ये कर्व जो है ये डिसाइड करता है कि आप इसको जब सेटिंग करेंगे तो आप धीरे धीरे इसको लीनियर करके देखिएगा, फिर एक्सपेंड मोड और करके देखिएगा, फिर आगे आगे ऐसे करके आप चेक करते जाइएगा साउंड किस किस हिसाब से आता है, ठीक है। तो ये लेवल में एक कर्व भी आ गया, तीसरा फिक्स्ड वैल्यू भी आ गई। अब फिक्स्ड वैल्यू क्या, ये भी सेंस के ऊपर डिपेंड कर रहा है करता है। फिक्स्ड वैल्यू में जो है आप एक वैल्यू को निर्धारित कर सकते हैं, ठीक है। अभी क्या हो रहा है, वैल्यू कैसे सुनाई दे रही है, देखिए अभी शायद मैं मेन वाले पे नहीं हूँ इसलिए, जैसे मान के चलिए ये फिक्स कर दिया मैंने ना, कर्व को मैंने फिक्स कर दिया, मतलब कर्व का जो आ, आ, स्टाइल है कि मैं अगर धीरे बजाऊंगा तब भी तेज़ी आवाज आएगी, ठीक है। तो मैंने ये फिक्स कर दिया। अब यहाँ फिक्स वैल्यू को हमको अब यहाँ से हम घटा बढ़ा सकते हैं, ये कितनी रखना है, ठीक है, इस पैड की। चलिए इस चीज़ को आपने समझ लिया। अब आगे की बात करते हैं हम। ये यहाँ से मैं इसको वापस उस वैल्यू पे ले आऊँ, ये देखिए फिक्स वैल्यू यहाँ पे आ गई। अब यहाँ से बढ़ा रहे हैं, ये ये ऐसे काम करती है फिक्स वैल्यू। आपको अब समझ में आया होगा क्योंकि पहले वो लेयर थोड़ी सी शायद चेंज थी इसलिए ठीक से आया नहीं, लेकिन हाँ फिक्स वैल्यू ये काम करती है। तो हम जब कर्व डिसाइड करते हैं, हमने कर्व अगर फिक्स कर दिया है कि धीरे अगर हम मारें तो धीरे आवाज़ आए, मतलब तेज़ी आवाज़ आए, जैसे अभी देखिए मैंने ये फिक्स वैल्यू बढ़ा दी, वन ट्वेंटी सेवन कर दी, पहले यही सेटिंग थी, ठीक है। आइए मैंने इसको फिक्स कर दिया, मैं धीरे से टच करूँगा तब भी तेज़ आवाज़ आएगी। ये देखिए उंगली से भी टच कर रहा हूँ तेज़। अब इस फिक्स वैल्यू को हमको कितना रखना है वो ये डिसाइड करेगा ये, ठीक है। तो इस बात को आप ध्यान रखिए और इससे आप कर सकते हो। तो अभी मैं इसको वापस लीनियर ही कर देता हूँ जिससे हमको प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। आपने दो चीज़ें समझ ली, कर्व, दूसरा जब हम उसके कर्व में ही अगर हम फिक्स कर देते हैं साउंड की वैल्यू को कि हम तेज़ बजाएं या धीरे बजाएं, तो हमें जो है साउंड जो है इतना ही सुनाई दे। और ये जो है फिक्स वैल्यू जो है, फिक्स वैल्यू आगे का पैरामीटर है, उसमें हमको उस फिक्स वैल्यू का भी लेवल कम ज़्यादा रखना है, तो इसके लिए यूज़ होगा, ठीक है। ये देखिए ये पैड का सेंस का अलग से दिया हुआ है, minimum volume, pad minimum volume और मैक्सिमम कर सकते हैं ये, है ना। ये पैड का हमने मिनिमम वॉल्यूम रखा है, ये यहाँ से हम बढ़ा सकते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें आप करते करते आपको आ जाएंगे। तो ये तीन पैरामीटर यहाँ पर दिए हुए हैं, किसमें, लेवल में, volume, curve and fix value and pad minimum volume. अब बात करते हैं हम आ, अब बात करते हैं, देखिए हम बात करते हैं ये पिच की, ठीक है। पिच में कौन कौन से पैरामीटर दिए हैं, ये देखिए पिच दबाया और यहाँ से मैंने ये पैरामीटर उसके पिच के अंदर के पैरामीटर को मैं चेंज कर रहा हूँ। तो कोर्सा ट्यून मतलब एक एक नोट आगे पीछे बढ़ेगा, और फाइन ट्यून यानी एक नोट के ही बीच में अगर कोई चीज़ बज रही है, मतलब सा से लेके रे, सा से लेके रे, रे तक नहीं, एक नोट मतलब हो गया ये समझ लो गा से लेके मा तक या सा से लेके, मैं गा और मा इसलिए उदाहरण दे रहा हूँ कि गा मा सुना है, अगर मैं बोलूँगा सा से लेके कोमल रे तो समझ में नहीं आएगा, लेकिन आप गा और मा समझ लीजिए, गा और मा में एक भी स्वर का अंतर नहीं होता, तो उसके भी बीच में अगर कुछ इंस्ट्रूमेंट बोल रहा है उससे ट्यून करना है तो ये फाइन ट्यून का हम उपयोग करेंगे, ठीक है। पैडल बैंड, अब ये पैडल से रिलेटेड है, अभी हम इसमें नहीं जाएंगे, पैडल के बारे में नहीं जाएंगे। और या अगर आप पैडल लगाएंगे तो इसको आप करके देखेंगे तो देख आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ क्या हो रहा है, ठीक है। इसमें नहीं आएगा इसका कुछ सेटिंग, वो पैडल जब लगेगा तभी आएगा। तो पिच में हमने दो चीज़ें समझी, एक तो कोर्सा ट्यून और एक फाइन ट्यून। अब हम आ जाते हैं इंस्ट्रूमेंट। इंस्ट्रूमेंट में तो केवल इंस्ट्रूमेंट ही है, ये हमने देख लिया पहले। टाइप, अब टाइप में जो है हमको जो दो लेयर मैंने बताया था, जो मेन और सब है, उसका टाइप क्या रखना है हमको, मतलब किस तरह का होना चाहिए, दोनों साथ में बजना चाहिए या पहले एक बज जाए फिर दूसरी बार में स्ट्रोक करें तो दूसरी बजे, है ना। तो इसको डिसाइड करते हैं इसमें। तो अभी स्विच ऑफ है ये, है ना, ये जो टाइप है अभी ऑफ है। मैं मिक्स कर दूंगा तो दोनों वॉल्यूम सुनाई देंगे। अब दोनों वॉल्यूम में इसका वॉल्यूम अभी कम है, मैं इसका वॉल्यूम बढ़ा देता हूँ। जो नीचे सब टाइप है उसका वॉल्यूम मैं बढ़ा देता हूँ। और इंस्ट्रूमेंट क्या लगा हुआ है ये, अब ये दोनों सुनाई देने लगी, एक किक दूसरी भी किक सुनाई देने लगी, तो ये मिक्स हो गया, ठीक है। इसका भी ये जो है कर्व फिक्स हो गया था, ये अपन ने अलग कर दिया। चलिए, तो टाइप में ही थे हम लोग, तो मिक्स हो गया। फेड करेंगे तो उसका एक अलग वैल्यू आएगी। कैसे, फेड में जब स्टीरियो साउंड होता है तो इधर से उधर टोन्स जाता है, या कम ज़्यादा, पहले बार में बजाया थोड़ा धीरे आया, दूसरी बार में तेज़ आया, ऐसे स्विच, मतलब एक टोन बजाया फिर दूसरा टोन पे स्विच हो जाएगा, है ना। तो ये सब चीज़ें हैं, इससे हम समझेंगे और इससे हम कम ज़्यादा करेंगे। और ये टाइप, टाइप के अंदर जो है हम इसको देखेंगे, ठीक है। फेड पॉइंट दिखा हुआ है, मान के चलो आप फेड पॉइंट क्या है, बिल्कुल आपने उसमें एस पी डी थर्टी में भी अगर ऑपरेट किया हो तो उसमें भी फेड पॉइंट था। तो अगर मैं इसको एक कर देता हूँ तो दूसरे लेयर की आवाज़ बहुत ही कम आएगी। अगर मैं बढ़ा देता हूँ तो दोनों लेयर एक साथ एक ही मतलब प्रॉपर उसमें बजेंगी, ठीक है। तो आपको ये टाइप भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं हम मेन और सब। मेन सब पहले भी बता चुका हूँ, फिर सुन लीजिए। मेन सब लेयर का काम करेगा। जब हम इसको दबाएंगे तो ऊपर की लेयर और नीचे की लेयर दोनों स्पेसिफाई हो जाएगी, ठीक है। मान के चलिए यहाँ पर इस लेयर में 909 किट लगी है, दूसरे लेयर में बी ज़ीरो वन लगी हुई है, है ना, ड्राई किट, ड्राई किट। तो I hope ये क्लियर हो गया होगा। Instrument, type, main sub, level, pitch और अदर। अब अदर में आ जाते हैं। अदर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अदर में हमको मिलेगा डिके, पेन मिलेगा हमको लेफ्ट राइट साउंड भेजने के लिए। आउटपुट ड्राई रखना है या हमको इफेक्ट भेज देना है, ठीक है। आउटपुट में हमको ड्राई रखना है या एम एफ एक्स के साथ में रखना है। ड्राई से मतलब ये है कि साउंड सिंपल जाएगा या इफेक्ट के साथ में जाएगा। अगर हम एम एफ एक्स कर देते हैं केवल तो वो ड्राई का साउंड मतलब उस पर्टिकुलर बीट मतलब इंस्ट्रूमेंट का साउंड नहीं आएगा। मतलब जैसे ये, ये इंस्ट्रूमेंट है, अभी क्या हो रहा है, इंस्ट्रूमेंट का साउंड नहीं, नहीं आ रहा, लेकिन अगर कोई इफेक्ट डाला होता तो उसका साउंड सुनाई देता। मान के चलो डिले डाल के रखते हैं हम, तो मेन इंस्ट्रूमेंट का ना साउंड नहीं आता, लेकिन वो डिले अगर जो रिपीटेशन वाला जो आ रहा है ना वो सुनाई देगा। तो अभी हम जो है Dry plus M F X, मतलब ड्राई भी सुनाई दे और उसका इफेक्ट भी सुनाई दे। तो अगर डिले डला है, चिक चिक ऐसा डला हुआ है, तो चिक तो ये बच गया, लेकिन चिक बाद वाला चिक है ना वो उसका इफेक्ट है। तो अगर उसको हम एम एफ एक्स अकेला कर देंगे तो वो चिक की साउंड तो सुनाई नहीं देगी, लेकिन दूसरे वाले चिक की जो इफेक्ट डला हुआ है वो आएगा, है ना। इस बात का ध्यान रखिए और इसको मैं बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करता हूँ कई जगह। तो ये समझ लिया आपने। अब ये एम एफ एक्स सिलेक्ट, अब मान के चलो आपको एक ही लेयर में, मान के चलो एक ही किट में, सॉरी लेयर माफ़ कीजिएगा, लेयर भी होगा इन्वॉल्व, लेकिन किट की बात कर रहे हैं। एक ही किट में इस पैड पे थोड़ा सा अलग इफेक्ट लगाना है, इस पैड पे अलग इफेक्ट लगाना है, इस पैड पे अलग। मान के चलो इसमें आपको रिवर्ब लगाना है, इसमें इसमें आपको डिले लगाना है, इसमें आपको hi hat hi hat open में आपको कुछ और कोरस लगाना है। तो यहाँ आपको जो है इन्होंने प्रोवाइड किया है कि आप जो है हर एक जगह पर अलग अलग जो है आप इफ़ेक्ट लगा सकते हैं। मान के लिए इधर इधर मुझे रिवर्ब लगाना है तो मैं एक F X M F X one डाल दूंगा। रिवर्ब के लिए एम एफ एक्स वन नहीं है अभी, वो मैं बत, बाद में बताऊंगा कि हम जो है एम एफ एक्स वन में क्या डालें, एम एफ एक्स टू में क्या डालें, एम एफ एक्स थ्री में डालें क्या डालें। मल्टी एफ एक्स है, मल्टी एफ एक्स, ठीक है। तो एम एफ एक्स वन में हमको क्या लगाना है वो हम बाद में डिसाइड करेंगे। पहले मैं आपको बता दूं कि किसी भी टोन में M F X one select कर सकते हैं हम, या हम जो है शिफ्ट दबा के, सॉरी ये एम एफ एक्स वन अदर में गया और आप आ गए एम एफ एक्स, ठीक है। एम एफ एक्स वन यहाँ पर है और यहाँ से एम एफ एक्स टू और यहाँ से एम एफ एक्स थ्री, ये प्लस वैल्यू की से आप, है ना, आपको मान के चलो इधर एम एफ एक्स वन लगाना है, इधर पे एम एफ एक्स टू लगाना है और इधर पे एम एफ एक्स थ्री लगाना है। ये तो देखिए आप अलग अलग हो गया, इसका इफेक्ट अलग, इसका इफेक्ट अलग, इसका इफेक्ट अलग, मल्टी इफेक्ट सिस्टम है, बढ़िया बढ़िया चीज़ है, है ना। तो इस चीज़ को आपको क्लियर हो गई होगी एम एफ एक्स जो है हम कैसे यूज़ करें। Send, M F X send, कितना सेंड करना है, जैसे हम ट्वेंटी में करते थे कितना इफेक्ट सेंड करना है, तो यहाँ से हम सेंड कर सकते हैं प्लस माइनस की वैल्यू से कम ज़्यादा करके, ठीक है। बात करें एम्बियंस, अब एम्बियंस एक ऑटोमेटिक मतलब अंदर जो एम्बियंस के इफेक्ट दिए हुए हैं, मान के चलो एम्बियंस, यहाँ पर एक एम्बियंस का बटन है, इसमें एम्बियंस ऑन किया हुआ है ना, ठीक है। तो एम्बियंस में भी जो है प्रकार हैं, टाइप हैं। ये देखिए, ये कोई इफेक्ट का नाम है प्लेट, ठीक है, उसका टाइप दिया हुआ है, यहाँ से अपन चेंज कर सकते हैं। हॉल, हॉल वन, हॉल टू, तो रूम दिया है, रूम टू, रूम थ्री, और उनकी सेटिंग आपको करनी पड़ेगी अपने हिसाब से, और यहाँ से आपको जो है उसको ऑन करना पड़ेगा, ठीक है, एम्बियंस। और यहाँ से आपको ऑन ऑफ करना पड़ेगा, है ना, ऑफ रखना है या ऑन रखना है, ठीक है। ये अगर आप ऑफ करते हैं तो एम्बियंस इसमें नहीं सुनाई देगा, मतलब पूरे किट में सुनाई देगा वो कब, जहाँ से आप ऑन करेंगे, मतलब एम्बियंस भी डालना पड़ेगा आपको ना, या अदर अदर से जाके। ये देखिए एम्बियंस का बटन दिया ना यहाँ पर, ये ये आ गया एम्बियंस, मतलब इसको इसके थ्रू आपको भेजना है। अब इसमें आप जो इफेक्ट चाहो, रिवर्ब, हॉल, ये सब लगा सकते हो और इधर से उसको सेंड कर सकते हो। तो मतलब आपको दो तरह के इफेक्ट मिल गए, मतलब चार इफेक्ट हो गए। मतलब एक तो आप अलग अलग पैडों पे तीन तरह के, तीन पैड पे तीनों अलग अलग तरीके के इफेक्ट लगा सकते हो, और पूरी ओवरऑल किट में आप कोई एक रिवर्ब लगा सकते हो हॉल का, या कुछ और लगा सकते हो, ये आप पूरी किट में लगा सकते हो, ये एम्बियंस से होगा। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। एम एफ एक्स में जो, एम एफ एक्स बोल रहा हूँ, अदर में जो चीज़ें हैं वो बता रहा हूँ मैं आपको, है ना। ये जो अदर में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं। आप एम्बियंस की बात हो गई, ये लेयर इको इक्वलाइजिंग, मतलब जो भी लेयर चल रही है उसका इक्वलाइजिंग करना है अपन को, तो एंटर करके आप जो है पहले तो ऑन करिए, उसके बाद एलो का मतलब होता है लो फ्रिक्वेंसी, बेस बढ़ाना, लो गेन मतलब लो का भी जो है आप वॉल्यूम बढ़ा सकते हो, फिर मिड फ्रिक्वेंसी है ना, ये ये सब मिड गेन, फिर हाई फ्रिक्वेंसी मतलब शार्पनेस है ना, इसका भी गेन बढ़ा सकते हो आप, कितना शार्प करना है। तो ये बहुत अच्छा इक्वलाइजिंग का ही फंक्शन इसमें दिया हुआ है। तो अब इसको अभी हम ऑफ कर ऑफ कर देते हैं और एग्जिट हो जाते हैं। तो लेयर इको आपको समझ में आ गया, ये अदर वाले सेक्शन में ही है। फिर पैड कंप्रेशर, कंप्रेस करना मतलब पैड फटे नहीं बाहर, ये कंप्रेसर का काम होता है, ठीक है। तो आप इसको ऑन कर सकते हो, है ना, ठीक है। किस टाइप का कंप्रेसर चाहिए, kick, kick to, snare, tom, तो ये कंप्रेसर दिए हुए हैं, ये बहुत अच्छी चीज़ है, इसको आप यूज़ करेंगे। कि किक में किक वाला लगा दीजिए, टॉम्स में टॉम्स वाला लगा दीजिए, है ना, और उसकी फ्रिक्वेंसीज सेट कर लीजिए, ठीक है। रिलीज, अटैक, ये बहुत टेक्निकल चीज़ें हैं, ये करते करते ही आएंगी, लेकिन आप जो है इसको कोशिश करते रहिए, आराम से आप समझ लेंगे। बस ये है कि ये इन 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 पे जो है इस तरह से काम किया जाता है, और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो छोड़ दीजिए, एक डिफ़ॉल्ट सेटिंग में रहने दीजिए उनको, है ना। तो आपको कंप्रेसर समझ में आ गया होगा। पैड म्यूट ग्रुप, अब म्यूट ग्रुप में जो है आप एंटर करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा कि आपको कौन-कौन से पैड म्यूट करने हैं, आप सब म्यूट कर सकते हैं, ठीक है, या उनके ग्रुप बना लीजिए, ये group two, group three, group four, group five, group six, group six, seven, eight, eight तक आपके ग्रुप दिए हुए हैं। मतलब इससे इसको म्यूट कर लीजिए, फिर इससे इसको म्यूट कर लीजिए, इससे इसको म्यूट कर लीजिए, इससे इसको म्यूट कर लीजिए, ऐसे आप ग्रुप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट ग्रुप ने में आपने इसको इससे म्यूट कर लिया, दूसरे ग्रुप में आपने इसको इससे म्यूट कर लिया, है ना। ये एक तरीका है म्यूट करने का। तो म्यूट आपने समझ लिया। पैड लिंक, पैड लिंक भी बहुत अच्छी चीज़ है और इसमें भी ग्रुप है। पैड लिंक में मान के चलो इधर दो इंस्ट्रूमेंट लगे हैं, इधर पे दो इंस्ट्रूमेंट लगे हैं और इन दोनों को साथ में बजाना है, तो आपको जो है पैड लिंक करना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले ग्रुप में आपने इन दोनों को ये और ये, तो आप देखिए एग्जिट हो जाओ, अब देखिए दोनों साथ में बज रहा है। तो इस पर अगर दो इंस्ट्रूमेंट लगे हैं, इस पर दो इंस्ट्रूमेंट इंस्ट्रूमेंट लगे हैं और दोनों को अगर आपने लिंक कर दिया तो ये कमाल होने वाला है, बहुत अच्छे इफेक्ट। मतलब आप चार इंस्ट्रूमेंट एक लेयर में लगा सकते हैं, है ना, दोनों मिक्स होके बजेगी, ऐसी ग्रुप हो जाएगा। तो ये ये ग्रुप है, तो इन्होंने भी आठ ग्रुप दिए हुए हैं। तो आप जो है अलग अलग दो इसको इसको कर दो, फिर इसको इसको कर दो, इसको इसको कर दो, साथ में बजाना है, आप ऐसे करके कर सकते हो। एक किट में आठ ग्रुप का आप प्रयोग कर लो, ठीक है। तो आई होप ये क्लियर हो गया होगा आपको। अब हम बात करने वाले हैं एक्सचेंज लेयर, ठीक है। आप लेयर को एक्सचेंज कर सकते हो, आप लेयर को एक्सचेंज करना है इसमें आप जो है मेन को सब में ला सकते हो और सबको मेन में ला सकते हो। मान के चलो आपने गलती से यहाँ पर आपको एक ड्रम किट लगानी थी, लेकिन एक जो है एक इंस्ट्रूमेंट मेन में ना लग के वो सब में लग गया, तो यहाँ से आप उसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। कोई सही पैड है उसका आप चेंज कर दोगे तो वो इधर से उधर हो जाएगा, ठीक है। सब में सब में अगर होगा तो वो मेन में आ जाएगा और सब वाला जो है मेन में आ जाएगा और मेन वाला सब में चला जाएगा। तो ये ये है अपना एक्सचेंज लेयर का ऑप्शन। बाकी इसमें कोई फंक्शन नहीं है। आई होप आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। अब हम और आगे चलते हैं और और समझते हैं चीज़ों को, क्या है क्या नहीं है, ठीक है। एम एफ एक्स की बात कर रहे थे हम, तो एम एफ एक्स ऑन करना है आपको। ये तीन एम एफ एक्स दिए हुए हैं, वन टू थ्री। वन को ऑन करिए और कौन सा टाइप लगाना है वो आप लगा लीजिए, ठीक है। यहाँ से सिलेक्ट करके तो ये दिए हुए हैं कुछ टाइप्स, आप लगा सकते हैं, ठीक है। टू में आपको क्या लगाना है, थ्री में आपको क्या लगाना है, वो सब आपको क्लियर करना पड़ेगा। अभी क्या है, अभी वन में थे, वन में हमने ऑन कर दिया और ये आ गया इफेक्ट, ठीक है।
ऐसे ही हम एग्जिट होके हम टू में भी जा सकते हैं। ये टू में किया, फिर ऑन कर दो उसको एंटर डाल के, तो इसमें दूसरा इफेक्ट लगा दिया कुछ। ऐसे ही हम थ्री में चले गए, ऑन कर दिया, दूसरा इफेक्ट लगा दिया। फिर ये एम एफ एक्स को हम यहाँ से सेंड करेंगे, जो मैंने आपको बताया था अदर में जाके एम एफ एक्स वन किस में लगाना है, एम एफ एक्स टू किस में लगाना है, एम एफ एक्स थ्री किस में लगाना है। इस तरीके से हम इसका इसको ध्यान से करेंगे, ठीक है। तो ये आपने एम एफ एक्स भी समझ लिया है, इसमें कुछ और फंक्शन नहीं है एम एफ एक्स। अब यहाँ कॉपी और एक्सचेंज, ये भी सीधी सी बात है कि कॉपी करना किसी भी चीज़ को, मान के चलो मेरे को किट कॉपी करना है तो किट कॉपी का ऑप्शन दिया हुआ है इसमें, कॉपी पैड का ऑप्शन दिया हुआ है, मान के चलो इस पैड को इधर कॉपी करना है तो वो कर सकते हैं। एक्सचेंज करना है तो मतलब किट एक्सचेंज मतलब कोई वन वाली किट को जो है सोलह पे लाना है और सोलह वाली को वन पे भेजना है, ऐसा कर सकते हैं। एक्सचेंज पैड, अगर किसी किट का पैड आपको लग रहा है कि वो वाला पैड उधर ना लगा के इधर पैड लगना चाहिए और ये वाला उधर जाना चाहिए तो उधर से एक्सचेंज कर सकते हैं। ऐसे ही एक्सचेंज लेयर भी कर सकते हैं आप, पूरी की पूरी लेयर इधर से उधर, है ना, ऊपर से नीचे। वहाँ तो हमने समझा था कि एक्सचेंज लेयर का पैड, पैड में जो है एक एक लेयर मतलब ऊपर का नीचे कर रहे थे, यहाँ एक्सचेंज कर सकते हैं पूरी की पूरी लेयर, ऊपर वाली नीचे, नीचे वाली ऊपर, ठीक है। और अभी जो है मैं आपको बताने वाला था ये एक्सचेंज लेयर। तो पहले हम एक फंक्शन समझ लेते हैं कॉपी किट का, जिससे क्या होगा कि बाकी फंक्शन भी क्लियर हो जाएंगे आपको। तो इसमें दिया हुआ है किट 200, तो हमको सीधा सा क्या करना है, हमको कॉपी करना है किट। तो अभी हम 200 पे हैं, तो हम यहाँ से फ्रिक्वेंसी चेंज करके 199 वाली किट उधर ला सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें कॉपी पैड की, तो हम जो है 199 पर जो पैड लगा है वो 200 पे भी ला सकते हैं, 198 पे जो लगा है वो 200 पे ला सकते हैं। मतलब कोई सा भी किट का पैड जो है, एक पैड मान के चलो ये किट है, उसका एक पैड हमको किसी और पैड में कॉपी करना है तो हम कर सकते हैं। उसके लिए बस आपको एंटर दबाना है और यहाँ से जो है आपको सिलेक्ट करना है। पहले यहाँ पर आपको किट सिलेक्ट करना है, उसके बाद पैड सिलेक्ट करना है यहाँ से क्लिक करके, ठीक है, और फिर एंटर एंटर दबाना है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। एक्सचेंज की बारी आई तो एक्सचेंज पैड, एक्सचेंज किट तो समझ गए आपके, हाँ एक वो वाली किट इधर करना है, ये वाली किट उधर करना है, लेकिन पैड एक्सचेंज करना सीख लीजिए। मान के चलो आपको कौन सा पैड एक्सचेंज करना है, आप किसी और आ, किट का पैड एक्सचेंज करना चाहते हैं या यहाँ पर करना चाहते हैं। अगर यहीं पर करना चाहते हैं तो 200 पर ही रहिए और पहले आप एंटर करिए, है ना। जैसे यहाँ पे आए, आपने ये क्लिक किया और एंटर मार दिया, उसके बाद टू का ऑप्शन, टू लिखा हुआ है तो कहाँ पर करना है हमको, ये इधर करना है, तो यहाँ पे फोर आ गया, पी फोर पैड फोर और ये एंटर, ठीक है, ये इधर आ गया। तो इस तरीके से जो है हम इसका यूज़ करेंगे, एक्सचेंज पैड और ये एक्सचेंज लेयर। तो आई होप लगभग सारी चीज़ें जो है आपको इसमें एडिटिंग से रिगार्डिंग आपको समझ में आ गई होगी। अब आखिरी चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ वो है किस तरीके से जो है हम यूएसबी से अपलोड और सेव कर देंगे चीज़ें। तो हम सीधा सिस्टम पे जाएंगे, USB memory, sound control, pad setting, exit trigger, MIDI option, version, factory set, सब दिया हुआ है इसमें। तो अभी केवल हम यूएसबी मेमोरी को समझेंगे, बाकी चीज़ें तो बहुत नॉमिनल सी हैं, आपको ऐसे ही समझ में आ जाएंगी। यूएसबी मेमोरी में हम एंटर किया और हमने मान के चलिए अभी यूएसबी मेमोरी लगा के रखा हुआ है। तो यहाँ सेव ऑल का मतलब है जितनी भी किट हैं सब सेव हो जाएंगी उसके अंदर। लोड का मतलब जितनी भी किट आप, मतलब एक आपने पूरा किट का फोल्डर अगर सेव करके रखा होगा तो पूरी की पूरी इसमें लोड हो जाएंगी। डिलीट ऑल, अगर आपको डिलीट करना है तो यूएसबी मेमोरी में जितनी भी डिलीट है सब डिलीट हो जाएंगी यूएसबी मेमोरी में, इसमें से नहीं। सेव किट, आप सेव किट का मतलब एक कोई पर्टिकुलर किट आपको सेव करना है तो वो कैसे करेंगे, तो सीधा सा बस एंटर करना है आपको, अभी यूएसबी मेमोरी है नहीं। और लोड किट मतलब जो यूएसबी की किट है वो इसमें लोड करना है आपको, तो एंटर करके बस आपको इस वॉल्यूम इस बटन से आगे पीछे करना है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि कहाँ कहाँ का क्या क्या है, नाम दिखने लगता है किट का। डिलीट किट, यूएसबी मेमोरी में कोई किट अगर है तो उसको डिलीट करने के लिए ये है। और फॉर्मेट यानी पूरी मेमोरी साफ करके अच्छे से बिल्कुल वायरस वायरस सब खत्म करके अपन को फिर से अच्छे से पूरा लोड करना है, इसलिए हम यूएसबी मेमोरी को फॉर्मेट कर देंगे। तो इतना ही था इसमें। और शिफ्ट दबा के जो है हम सेट ऑल एंटर करते हैं, ठीक है। और साउंड ऑफ भी ऑफ भी कर सकते हैं। मान के चलो ये ये चीज़ हमको सब जगह लगाना है तो हम ये ऑल ऑल एंटर कर देंगे, ठीक है। एडिटिंग करनी पड़ेगी उसके लिए हमको। ये मान के चलो ये है, है ना, ये यहाँ पे ये ड्राई किट है और मैंने शिफ्ट दबा के लगा दिया तो सब जगह ड्राई किट हो जाएगी। ये देखिए, ये ये देखिए आ गई, ये वाला पोर्शन आ गया है ना। ड्राई किट नहीं, ये स्टूडियो टीआई लगा था वो आया यहाँ पे, क्योंकि क्या पैड लिंक करके रखा था मैंने तो उसकी वजह से वो गड़बड़ हुआ। तो खैर ये चीज़ भी बिल्कुल ठीक है कि शिफ्ट दबा के सेट ऑल करेंगे तो जो है आपका सभी जगह वही फ्रिक्वेंसीज आ जाएगी, चाहे वो लेवल हो, चाहे वो आपका कर्व हो, चाहे वो आपका पिच हो, कर्व या आपका फाइन ट्यून हो। आप शिफ्ट दबा के ऑल एंटर या ऑल एंटर का काम करेंगे। मतलब शिफ्ट दबाया आपने, ये यहाँ दबाया तो जो लेयर पे आप काम कर रहे हैं, जो लेयर पे एडिटिंग हो रही है, सब पे हो रही है या मेन पे हो रही है, तो वो उधर पे पूरी फ्रिक्वेंसीज वही एज इट इज़ सेट हो जाएंगी। ठीक है, तो ऑल साउंड ऑफ बस यही है कि आप शिफ्ट दबा के ऑल साउंड ऑफ दबाएंगे तो आपका जो है साउंड ऑफ हो जाएगा। तो इस चीज़ को आपको करना है बस। तो ये चीज़ों का ख्याल रखिए। बाकी octapad में इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है ऐसा समझने के लिए। ये जितना मैंने बताया अगर आप इसको अच्छे से कर लेते हैं तो आपका काम बहुत बढ़िया हो जाएगा और आप बहुत अच्छे से पैच बना सकते हैं, है ना। चलिए ओके, फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, बाय बाय दोस्तों।